So hello and welcome guys, आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं GTA San Andreas। तो अभी तक के गेम प्ले में आपने देखा कि ऑफिसर टेम्पनी के कहने पर मैं आ गया था बैडलैंड्स, और यहाँ पर मैं इसलिए आया था बिकॉज मेरी खुद की जो गैंग थी उसमें कुछ गद्दार निकल आए थे, जैसे कि वो मोटा आलू बिग स्मोक और वो नशेड़ी राइडर। तो भाई इन सब के चलते मैं आ गया था बैडलैंड्स में, और यहाँ पर अपनी जीवन शैली चलाने के लिए मुझे कुछ तो अच्छा और बुरा दोनों करने थे। तो फ़िलहाल मैंने इंस्टाग्राम से एक लड़की पसंद की है जिसका नाम है Carolina. वो भी थोड़ी सी मेरे टाइप की ही है, गुंडी टाइप। तो उसका यहाँ पर काम क्या होता है, वो लूटपाट करती है। उसके बाद बहुत सारे ऐसे वेंडर हैं जो कि वो लूटा हुआ माल ख़रीद लेते हैं। तो अभी मैं जा रहा हूँ उससे ही मिलने के लिए। तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को कर लेना सब्सक्राइब, वीडियो को कर देना लाइक, और कमेंट करके ज़रूर बताना कि भाई अगर मैं जो भी चीज़ें कर रहा हूँ, जो भी मिशन कर रहा हूँ, उसको और किस तरीके से किया जा सकता था। तो भाई फ़िलहाल मैं आ गया हूँ इस रोड पर। भाई यहाँ की जो पब्लिक है ना वो थोड़ी सी ज़्यादा गुस्से वाली है कंपेयर टू सिटी एरिया, क्योंकि अभी देख रहे हो पुलिस वाले की गाड़ी में थोड़ा सा स्क्रैच आ गया तो वो लगातार घुमाया जा रहा है, कह रहा है मैं किसी को निकलने नहीं दूंगा। अभी किसी ने टक्कर मार के मुझे नीचे गिरा दिया, और अगर गलती से यहाँ पर किसी से टक्कर हो जाती ना तो उसका पारा भाई बहुत गंदा वाला चढ़ जाता। देखा ट्रक वाले को रोकने की कोई है ही नहीं भाई, रोकने वोकने का तो कोई सीन ही नहीं होता यहाँ पे, वो सीधा टक्कर मार के उड़ा के चला गया सीधा। भाई मैं इसी तरीके से अपना रूट बदल के यहाँ पे चलता आ रहा था, फिर इस गाड़ी वाले के साथ हो गई मेरी टक्कर। उसका ईगो इतने गंदे लेवल पे हर्ट हो गया है भाई, उसने डिसाइड कर लिया कि अब वो मुझे छोड़ेगा नहीं। भाई मैंने तुरंत दबाया एग्जिट का बटन, मैं निकला गाड़ी से बाहर और गाड़ी हो गई है ब्लास्ट। गुस्सा देख रहे हो, ये तो कुछ भी नहीं है। अब देखो वो बंदा उस लाइक डेड बॉडी, गाड़ी की डेड बॉडी लेके वो चले ही जा रहा है, उसको इतना गुस्सा, वो अभी भी उस पर वार किए जा रहा है। भाई मैं उसको जा रहा हूँ रोकने के लिए, भाई रुक जा रुक जा रुक जा, पर नहीं, अब वो अभी भी उसी पे लगा हुआ है। तो भाई वो उस डेड डेड बॉडी को लेके उधर ऊपर की तरफ कूद गया है, अभी भी वो उसके पीछे लगा हुआ है। ऐसे पागल के पीछे क्या माथा फोड़ूँ मैं। देखा इस गाड़ी की टक्कर हो गई है उस गाड़ी से, अब जाके उसका दिमाग शायद थोड़ा सा ठिकाने पे आया है। नहीं भाई वो अभी भी घूम रहा है। तो यार देखो ऐसे तो काम नहीं चलता है, इतना गर्म दिमाग होना भी ठीक नहीं होता है। ईगो रखते हैं साइड में, अपनी बाइक उठाते हैं, अपनी नहीं मतलब किसी की बाइक उठाते हैं और चलते हैं Carolina के पास। बिकॉज हमने इंस्टाग्राम पे डिस्कस किया था कि भाई आज हम अपना करेंगे पहला मिशन साथ में, और अगर ये सक्सेसफुल होता है तो हम इस रिलेशन को ले जाएंगे आगे। अभी हम चोरों वाले रिलेशन में हैं, फिर हम डाकू वाले रिलेशन में जुड़ जाएंगे एक साथ। तो भाई Carolina जो है वो बैडलैंड्स के बीच में एक छोटा सा कस्बा है, वहाँ पर रहती है, और मैं अपनी बाइक लेकर बिल्कुल उसकी तरफ निकल चुका हूँ। ज़्यादा दूर की लोकेशन है नहीं, बस मुझे बस ये ट्रेन वाला एरिया यहाँ से लेना है, आ, मतलब ट्रेन की पटरी वाला एरिया यहाँ से लेना है, और मैं बहुत जल्दी उसके पास पहुँच जाऊँगा। तो भाई ट्रेन वाला एरिया भी आ गया है, पटरी वाला एरिया। इस पटरी वाले एरिया को कंप्लीट करते ही मुझे लगता है मैं बहुत जल्द उसके पास पहुंच जाऊंगा, और उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे अपना पहला मिशन।
इसमें क्या होता है ना, जैसे ही आप Carolina से मिलते हो, उसकी लोकेशन पे पहुंचते हो, then you get many options कि भाई आप ये भी कर सकते हो, ये भी कर सकते हो। आपके पास पाँच छः ऑप्शन है, पाँच छः ग्रीन मार्क दिखाते हैं मैप पे कि आप इन चार पाँच जगह पे जाके आप लूट मचा सकते हो। उस लूट में Carolina आपका साथ देगी और Carolina Carolina के साथ मिलके आपको पूरा ये लूटपाट वाला एरिया करना, पूरा ये लूटपाट वाला चीज़ें करना होता है। मैं गलती से आ गया था सिटी एरिया में, तो मुझे वापस जाना पड़ेगा Carolina के पास। और भाई यहाँ से, हाँ बिल्कुल इसी एरिया से मुझे जाना है Carolina के पास। ज़्यादा दूर ये लोकेशन दिखा रहे हैं, नहीं दिखा रहा है, इसी रोड पर, हाँ जी इसी रोड पर मिल जाएगी Carolina. और वो सामने जो रेड मार्क है यहाँ पर Carolina अभी आई हुई है। तो भाई इस पब में उसका ऑलरेडी एक लफड़ा चल रहा है जिसको सॉल्व करने के लिए उसने मुझे बुलाया था, और उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे अपना मिशन। सो, हमारे फर्स्ट मिशन का नाम है First Date. First Date पे यार लोग ड्रिंक करते हैं, खाना खाते हैं, हम जाएंगे टाका डालने। तो ये डेट होने वाली है बहुत ही ज़बरदस्त। उसका बहुत ही गंदा इंट्रोडक्शन मुझे मिला है। उसके हाथ में था चाकू और वो ऑलरेडी एक लूटपाट में लगी हुई थी। अब वो कहती है भाई जल्दी से एक गाड़ी पकड़ो
Appreciate this, homie.
और फिर चलते हैं अपनी नेक्स्ट लोकेशन पर डाका डालने के लिए। तो भाई जैसा कि हम लोग डाकू हैं, हम तो ऐसी किसी की भी गाड़ी उठा लेंगे। मैंने डाकू बन के गाड़ी उठाई और हम चले गए हैं अपनी नेक्स्ट लोकेशन पर।
Good plan, I guess.
अब आप जैसे ही मैप में देखते हो ना, जैसे आप Carolina के साथ किसी भी गाड़ी में बैठते हो या फिर आपका मिशन स्टार्ट होता है, आपको मैप के अंदर बहुत सारे ऐसे ग्रीन डॉट दिखाई देंगे जो अभी दिखाई दे रहे हैं। आप उन डॉट्स पर जाकर लूटपाट कर सकते हो। ये बहुत सारे अलग अलग एरियाज़ है, जैसे कि पेट्रोल पंप हो गया, बैंक हो गया। इन एरियाज़ पे जब Carolina के साथ जाओगे तो सीधा लूटपाट के इरादे से ही जाती है, तो इसमें कोई अच्छा इरादा इनका होता नहीं है। हम सबसे नियरेस्ट वाले पर गए हैं, ये है पेट्रोल पंप, और भाई इसने सीधा अपनी दुनाली निकाल दी है और बंदे पे लगा दी है। वो बंदा कहता भाई तुम अपनी बंदूक रखो अपने पास, ये जो ग्लास है ना ये बुलेट प्रूफ है, तो तुमसे कुछ होने वाला है नहीं। Carolina कहती है भाई इसको छोड़, हमें पैसे नहीं चाहिए, हम इनका टैंकर उठाएंगे सीधा पेट्रोल से भरा हुआ और उससे मिलेंगे हमें बहुत ज़्यादा पैसे, क्योंकि कुछ पैसे चुराने से कुछ नहीं होगा। पेट्रोल का भाव पता है 95 हो रखा है अभी, और 95 के हिसाब से अगर हम इसका कुछ हज़ार लीटर का पेट्रोल चुरा लेते हैं तो भाई वो कुछ लाख बन जाएगा और उसको लेकर हम लोग निकलते हैं। इतने पैसे तो ये कैश में भी नहीं देगा हमको। तो भाई जैसे ही हमने टैंकर को जोड़ा है अपनी ट्रॉली के साथ, और उसके बाद भाई इन माप इन बाप बेटे की हो गई है हालत ख़राब। भाई इन लोगों ने अपनी गाड़ी लगा दी है हमारे साथ, और उसके बाद मुझे बस एक ही काम करना है, टैंकर फटने से पहले या टैंकर को कुछ होने से पहले मुझे उस वेंडर तक लेकर पहुंचना है जो इस गाड़ी को ख़रीदेगा, इस भरे हुए टैंकर को ख़रीदेगा, because वहीं से मिलने वाला है हमें अपना मेन पैसा।
Carolina ने मुझे पूरा एड्रेस दे दिया है, मैप में लोकेशन मैंने कर दी है सेट और इसी लोकेशन से मुझे निकलना है। भाई लेकिन ये क्या ड्रिफ्ट थी, अगर इस ड्रिफ्ट के चलते मेरी जो ट्रॉली है वो टैंकर से अलग हो जाती तो भाई मिशन हो जाता वहीं पर ख़त्म। तो बहुत ही सेफली हमें चलाना पड़ेगा और यही है वो लोकेशन, यहाँ पर हमें रोकना पड़ेगा। आगे पेट्रोल पंप है, पीछे वो लोकेशन जहाँ पर हमें अपना टैंकर खड़ा करना, वो आराम से बंदा हमसे आधे रेट में ख़रीदेगा और फुल रेट में पब्लिक को बेचेगा, तो उसका भी फ़ायदा हमारा भी फ़ायदा। फिर टैंकर लगाते के साथ हमारा हो गया मिशन कंप्लीट। और भाई उनसे गाड़ी संभली नहीं है जो हमारा पीछा कर रहे थे, उन्होंने मार दिया पेट्रोल पंप में देके और भाई वहाँ हो गया है ब्लास्ट। वो बंदे भागने की कोशिश कर रहे हैं, पुलिस पड़ेगी उनके पीछे, ना कि हमारे, बिकॉज हमारे खिलाफ कोई सबूत है नहीं। हमने अपना टैंकर बेच दिया है। जिस बंदे को बेचा है उसने कहा था भाई ऐसे ही अगर और मिशन करने तो इस लोकेशन पे आते रहना और मैं तुम्हें अच्छे खासे पैसे देता रहूँगा। भाई लेकिन Carolina निकली है एहसान फरामोश, बाइक लेकर भाग गई यहाँ से मेरे को छोड़कर। मुझे दी है पाँच हज़ार डॉलर की चिल लाइक चिल्लर और ख़ुद सारा पैसा लेकर चली गई है। तो भाई कोई बात नहीं, पाँच हज़ार डॉलर भी कम नहीं होते हैं। पाँच हज़ार डॉलर मिलाकर मेरे पास हो गई है कुल संपत्ति ट्वेंटी थ्री थाउजेंड डॉलर की। मैं सोच रहा हूँ बैडलैंड्स में भी दो तीन घर ले सकते हैं। तभी मेरे पास सीजर का फ़ोन आया था, उसने मेरे को बताया भाई इस लाइक शहर में जो माहौल है वो बहुत ख़राब चल रहा है और यहाँ पर वापस मत आना अभी, मैं अभी देख रहा हूँ और तुम्हें बताता रहूँगा। मैंने कहा तू भी यहीं आ जाए, यहाँ पे अपना अच्छा सेटअप करेंगे और फिर बाद में करेंगे शहर पे हमला। सो अब तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक अपने घर वालों का रखो ध्यान और आप सबको राम राम।